Namaskar doston, वैदिक ज्योतिष में कई शुभ योग बनते हैं, जिसमें से एक प्रमुख योग है लक्ष्मी नारायण योग। इस योग का निर्माण शुक्र और बुध की युति से होता है। आपको बता दें कि शुक्र ग्रह ने वृष राशि में प्रवेश कर लिया है और वहीं 31 मई को बुध ग्रह वृष राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, जिससे लक्ष्मी नारायण योग का निर्माण होगा। वहीं इस योग के प्रभाव से तीन राशि के जातकों को हर क्षेत्र में सफलता मिलेगी, साथ ही करियर और कारोबार में सफलता मिल सकती है। आइए जानते हैं ये राशियाँ कौन सी हैं। सबसे पहले राशि आती है वृषभ राशि। आप लोगों के लिए लक्ष्मी नारायण योग लाभकारी सिद्ध हो सकता है, क्योंकि यह राजयोग आपकी राशि से लग्न भाव में बनने जा रहा है, इसलिए इस समय आपके व्यक्तित्व में निखार आएगा। साथ ही इस दौरान पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में लाभ प्राप्ति के कई सुनहरे अवसर मिलेंगे और कमाई के नए-नए तरीके भी मिलेंगे। वहीं आपके व्यक्तित्व में निखार आएगा, साथ ही आपके बड़े-बड़े लोगों के साथ संबंध बनेंगे, जिससे भविष्य में आपको लाभ होगा। साथ ही इस समय शादीशुदा लोगों का वैवाहिक जीवन खुशनुमा रहेगा। साथ ही जो अविवाहित लोग हैं उनको विवाह का प्रस्ताव आ सकता है। अगली राशि आती है सिंह राशि। लक्ष्मी नारायण राजयोग का बनना सिंह राशि के जातकों को अनुकूल साबित हो सकता है, क्योंकि यह राजयोग आपकी गोचर कुंडली के कर्म भाव पर बनने जा रहा है, इसलिए इस समय आपको काम कारोबार में शानदार सफलता मिलेगी। साथ ही इस दौरान आपको पर्सनल व प्रोफेशनल लाइफ में कई फायदे दिखेंगे। वहीं जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनको जॉब मिल सकती है। साथ ही परिवार में सुख शांति और समृद्धि बनी रहेगी और संपत्ति व वाहन खरीदने की भी इच्छा पूरी होगी। वहीं जो व्यापारी वर्ग हैं उनको भी अच्छा धन लाभ हो सकता है। अगली राशि की बात करते हैं तो वो आती है कर्क राशि। आप लोगों के लिए लक्ष्मी नारायण राजयोग शुभ फलदायी सिद्ध हो सकता है, क्योंकि राजयोग आपकी गोचर कुंडली के आय स्थान में बनने जा रहा है, इसलिए इस दौरान आपको समय-समय पर आकस्मिक धन लाभ की प्राप्ति होगी। साथ ही आर्थिक स्थिति मजबूत बनी रहेगी।
और कई क्षेत्रों से धन लाभ के योग भी बन रहे हैं। वहीं इस समय आपको निवेश से भी लाभ होगा। साथ ही आपको धन लाभ के कई अवसर मिलेंगे और बैंक बैलेंस में बढ़ोतरी होगी, जिससे हर क्षेत्र में काम करते हैं। आप जिस क्षेत्र में काम करते हैं उसमें आपको कामयाबी मिलेगी। वहीं आपको इस समय शेयर बाजार, सट्टा और लॉटरी में अच्छा धन लाभ हो सकता है। दोस्तों, ये था बुध और शुक्र की युति से बनने वाले लक्ष्मी नारायण योग के बारे में, जिससे विशेष लाभ इन राशियों को प्राप्त होगा। उम्मीद है आपको हमारी ये दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया हमारे इस चैनल को एक लाइक और एक सब्सक्राइब अवश्य ही करिएगा। धन्यवाद।